नमस्कार मित्रों, और मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपका स्कूल, अरे हाँ, आपका स्कूल, सेन शांधी प्रकाश हाई स्कूल, मैं आज बात कर रहा हूँ, इतने सालों से आपने बस मुझे नियारा है, आज मैं आपको सुनाओंगा मेरी आप भी थी, आज तहे दिल से आपका शुक्रु गुजार करना चाहता हूँ, इतने साल बाद मुझे आपने याद किया, अपने कदम वापस अपने स्कूल में लेके आए, आज मैं बहुत ही जादा अनन्दित हूँ, आप जानते हो मेरी शुरुवात कैसे हुई, मैं किसके विचारों से निकला हूँ, मैं क इसके आशिर्वात से चल पड़ा हूँ, नहीं न, तो मैं सुनाओंगा मेरी कहानी, मेरी जुबानी। सन 1979, उस साल, उस वक्त तक हमारे यहाँ पे कोई अंग्रीजी मीडियम स्कूल नहीं था, जितने भी स्कूल थे, कोलापुर में हातों के उंगलियों पे गिने जा सकते इतने स्कूल थे, हमारे यहाँ से वहाँ तक जाने के लिए कोई साधन नहीं था, सब लोग वहाँ तक नहीं जा सकते थे, सबको अंग्रीजी मीडियम पे सीखना था, तब चाके मेरे चैर्मेन, रमेश लाल जी तनवानी, पेसुराम जी तनवानी, बल्राम जी, उन लोगों ने सोचा, कि क्यों न हम यहाँ पे कुछ ऐसा स्कूल बनवाए, जहाँ पे गरीब से गरीब बच्च इंग्लिज मीडियम में सीखें, अंग्रीजी मीडियम में सीखें, उस दिन एक नहीं किरन जगी, मेरी नहीं शुरुवात होने वाली थी, सन, 1980, लेकिन मेरे बसे राका कहीं पता नहीं, मेरे चैर्मेन, रमेश लाल जी तनवानी, उनकी मित्र, उदई सिंग आईकवार, और तलास जारी थी, उनमें एक हाथ निखर के उपर आया, बलराम सावलानी जी, सौमिश शांती प्रकाश मंदिर में मेरी स्थापना करी गए, उस दिन भारत की पहली मैला, कलेक्टर, शर्वरी कोकले, खासदार, उदे सिंग गायकवार्ड, और आदी लोग उपस्तित थे, 1981 के बाद मेरा प्रसार बढ़ रहा था, मुझे लोग चाहने लगे थे, तो मुझे कही और शिफ्ट किया गया, 15 मार्च, 1984 में मेरे लिए नई जगा देखी गई, 15 मार्च, 1985, मेरे नई सी शुरुवात हो गई, में बढ़ रहा था, मेरे गुरु वरिय, शांति प्रकाश महाराज जी ने, उस दिन कहा था, मेरे पास आने वाले बच्चे, पढ़ने वाले बच्चे, जिंदिगी में बहुत जादा तरक्की करेंगे, हर चीज में काम्याब बनेंगे, उनके आशिरवात से, मुझे चलाने वाले पूरे शिक्षक, मेरे प्यारे मित्रों के वज़े से, आज में शांत से खड़ा हूँ, पताए बच्चो, आपका वो स्कूल का पहला दिन, छोटे-छोटे कदमों के साथ, रोते भी लगते, आखों के साथ मेरे पास आते हूँ, रोते आप हो, लेकिन मैं मन ही मन में बहुत खुश होता हूँ, जैसे ही बड़े होते हो, स्कूल से चले जाते हो, मेरे यादों को सिंज़ोड कर, अपने साथ लेकर, तब मैं भी रोता हूँ, तब मैं भी आपके यादों को मेरे पास रख लेता हूँ, उनी यादों को अपने उजागर किया है और अपने स्कूल को अपने आप से मिलवाया है मैं यहाँ जिवन भर रहूंगा अनेक बच्चों को बढ़ता दिखूंगा और खुशेहाली से रहूंगा आप भी ऐसी ही रहो मुझे याद करते रहो चलो मैं चलता हूँ चुटियों में आराम भी तो करना है नए साल में वापस शान से खड़ा होके नए बच्चों के सौगत में जोड़ जाना है